Hello friends, welcome back to my channel. तो आज का थंबनेल आप लोगों ने देख ही लिया है। आज मैं एकदम अलग तरह की Blouse Design की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो आप लोग तब तक जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद मैं वीडियो को स्टार्ट करूंगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अस्तर को हमें धो लेना है और उसे डबल फोल्ड कर लेना है। ये एक फ्रंट ओपन blouse है और इसकी जो है ये एक बहुत बड़े साइज़ का मैं बना रही हूँ, 42 इंच का। तो लेंथ यहाँ पर मैंने 14 यानी 14 और प्लस 1 15 लिया है। और यहाँ शोल्डर मैंने 8 इंच ली है। आर्म होल, आर्म होल मैंने 7.5 इंच लिया है और चेस्ट मैंने यहाँ पर 13 इंच ली है। साथ ही जो है मैं वेस्ट इससे हाफ इंच कम लूँगी यानी 12.5। और इस तरह का एक दाग खींच लेंगे। साथ ही आर्म होल में भी एक गोल शेप देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने 13 तो रखा है, इसमें 1.5 इंच का हमारा मार्जिन भी है। अब जो नेक का डिज़ाइन है उसके लिए मैं ऊपर की तरफ 3.5 या 4 इंच के लगभग जो है चौड़ा लेना है हमें। और जो भी आपका डीप हो एकदम आप मेजरमेंट कर लीजिए। और स्टार्टिंग में देखिए 1.5 इंच का मैंने एक गोल शेप दिया है और इसके बाद जो हमारा मेन डिज़ाइन है मैं उसको ड्रॉ करूँगी। नीचे एक बर्फ़ी का भी डिज़ाइन है तो मैंने पॉइंट कर लिया है कि कहाँ तक मैं ऊपर का नेक रखूँगी, उसके बाद बर्फ़ी बनाऊँगी। इसके बाद देखिए इस तरह का एक शेप हमें देना है। आप अगर ज़्यादा चौड़ा चाहते हैं तो थोड़ा इस तरह कर सकते हैं। देखिए मैंने दोनों ही दिखा दिया है। इसके बाद एक नीचे की तरफ एक राउंड शेप हमें लगानी है। देखिए कुछ इस तरह से एक हमारा ट्रायंगल शेप का जो नेक है वो रेडी हो चुका है, फ्रंट नेक। अब जो है एक और हमें इसके नीचे छोटा सा जो है बर्फ़ी बनानी है। देखिए कुछ इस तरह से, तो ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। इसके बाद हमें इसी तरह इसको कट कर लेना है। बीच में देखिए मैं छोटा सा जॉइंट रख रही हूँ, एकदम पूरी तरह से कट नहीं कर रही हूँ। और यहाँ पर भी हमें साइड को इस तरह से कट करना है। इसीलिए जब भी आप लेंथ रखें तो आप हाफ इंच एक्स्ट्रा रखें, या फिर आप इसको पहले पेपर पे कट कर सकते हैं, उसके बाद अपने मेन फैब्रिक पे कट कीजिएगा। तो देखिए इसके बाद इसका लुक पूरी तरह से आ जाएगा। देखिए कुछ इस तरह का रेडी हो होने वाला है ये। अब मैं इसको बैठाकर इसके मेन फैब्रिक पर भी इसको कट कर लूँगी। देखिए कुछ इस तरह से। और आप ये जब भी बनाए तो फ्रंट ओपन ही बनाए, क्योंकि अगर बैक में अगर हुक रहेगा तो इसकी फिनिशिंग उतनी अच्छी नहीं आ पाएगी, इसलिए आप हमेशा फ्रंट ओपन ही इस नेक को बनाएं। तो अब देखिए मैं इसकी स्टिचिंग बताऊंगी। तो सबसे पहले हमें अस्तर के ऊपर मेन फैब्रिक को रखकर चारों तरफ से हमें जो है इसको स्टिच करके सेट कर लेना है। सबसे पहले इस बर्फ़ी वाले डिज़ाइन को हमें सेट करना है। देखिए कुछ इस तरह से।
और इसके बाद जो हम चारों तरफ से इसको स्टिच कर लेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मेरे चैनल पे मैंने बहुत तरह के डिज़ाइन बताए हैं, साथ ही साड़ी से जो है बहुत अच्छा गाउन अनारकली बना सकते हैं। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। और इसी तरह के बहुत सारी वीडियो देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, इसके बाद जो दो साइड के जो हम लोगों ने निकाले थे पार्ट, उसको भी हम सेम स्तर पे जो है मेन फैब्रिक को सेट कर लेंगे सिलाई लगाकर। आज मैं आपको पाइपिंग लगाना भी सिखाऊंगी और बहुत ही आसान तरीके के साथ, बिना डोरी के, बिना किसी झमेले के साथ, वो भी एकदम परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छी लग रही हो या फिर आपको कुछ भी सजेशन देना हो तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। देखिए, मैंने दोनों साइड के जो है उसको रेडी कर लिया है। अब मैं इसमें पाइपिंग ऐड करूँगी। तो पाइपिंग के लिए मैंने गोल्डन फैब्रिक लिया है और इसको मैं तिरछा कट करूँगी। देखिए, जब भी आप तिरछा पट्टी कट करेंगे तो ये इजीली हर एक नेक में सेट हो जाता है। तो देखिए, मैं कपड़े के ऊपर साइड में रखकर हाफ इंच का सिलाई लगाऊंगी। देखिए कुछ इस तरह से। और अब जो है फ्रेंड्स, इसको हम लोग फोल्ड करेंगे पीछे की तरफ। देखिए, मैं एक फोल्ड कर लिया मैंने, फिर एक फोल्ड करूँगी, डबल फोल्ड। और जितना आपको सामने की तरह चौड़ा या पतला रखना है वैसे ही रख सकते हो उसको। और हमें साइड साइड में सिलाई लगानी है, यानी पिंक वाले कपड़े पे लगाने हैं, गोल्डन वाले कपड़े पे नहीं। तो देखिए, इसमें मैं दिखा रही हूँ कि कैसे मैं पूरे पाइपिंग को सेट करूँगी। देखिए कुछ इस तरह से, और ये बहुत इजीली सेट हो जाता है। जब भी आप तिरछा पट्टी कट करोगे तो ये पाइपिंग हर एक राउंड नेक पे या अगर आपका स्क्वायर नेक है तो ये बहुत इजीली सेट हो जाता है। हमें पाइपिंग जब भी हम लोग पाइपिंग करें तो इक्वल ही रखें, कहीं पर भी ज़्यादा चौड़ा या मोटा ना रखें। तो देखिए पूरा इक्वल पाइपिंग मैंने सेट कर लिया है। अब पीछे की तरफ हम लोग एक बार कपड़े को देख लेंगे और डबल फोल्ड अच्छी तरह से कपड़े को देखिए मैं साइड को फोल्ड कर रही हूँ और एकदम इसके साइड साइड में सिलाई लगाते जाएंगे ताकि हमारे कपड़े से कोई भी धागा ना निकले और इसकी फिनिशिंग अच्छी हो। देखिए मैंने इसको रेडी कर लिया है। सेम दूसरे वाले को भी मैंने पाइपिंग लगा ली। अब हमारे नीचे वाले हिस्से में पाइपिंग लगाने की बारी है। तो इसके लिए मैंने कपड़े को डबल फोल्ड किया है और हमारा जो बर्फ़ी है इसको मैं यहाँ पर बैठा कर बस इस तरह का जो है कट कर लूँगी, क्योंकि बर्फ़ी वाले डिज़ाइन में आप चाहे तो तिरछा पट्टी से कर, कर सकते हैं पाइपिंग, लेकिन इस तरह से करने से ज़्यादा इजी होता है। तो देखिए मैं इस पट्टी को सीधे की तरफ बैठाकर एकदम स्क्वायर शेप में ही इसको जो है इस तरह से शेप दूंगी। चारों तरफ से इसको मैं इस तरह से सिलाई लगा लूँगी।
और अब जो है फ्रेंड, जो इसके कोने हैं, चार कोने, उस पर मैं छोटी छोटी कट लगाऊंगी। देखिए कुछ इस तरह से। और अब हमें जैसे मैंने उसमें पाइपिंग लगाना बताया था, सेम इसी तरह से हम लोग इसको पीछे की तरफ फोल्ड करेंगे। देखिए, और जितना चौड़ा आपको रखना है आप रख सकते हैं। और सेम पिंक वाले कपड़े पे ही हमें सिलाई लगाते जानी है और पाइपिंग को सेट करते जाना है। अगर आप पाइपिंग की डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए और मेरे पिछले वीडियो को जाकर देख सकते हैं, उस पर भी मैंने पाइपिंग के बहुत सारे तरीके बताए हैं और डोरी वाली पाइपिंग भी मैंने बताई है, तो आप लोग जाकर देख सकते हैं वो वीडियोस। तो देखिए जैसे जैसे हमारा नेक का शेप है हमें उसी तरह से इसको स्टिच करना है और एकदम पतला से पतला पाइपिंग हमें रखना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको सेट कर लिया है। एकदम कोनों को हमें अच्छी तरह से सेट करना है ताकि कोन हमारी पता चले ये एक बर्फ़ी डिज़ाइन है तो बर्फ़ी का शेप आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको कर लिया है। अब मैं जो है पीछे की तरफ से इसको फोल्ड कर कर के और इस तरह से सेट कर लूँगी। देखिए कुछ इस तरह से। अब जब भी पाइपिंग करें तो एक जो है एंड के तरफ ज़रूर इस तरह का स्टिच लगाए, इससे जो है अपने कपड़े से कोई भी धागा नहीं निकलेगा और फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। देखिए यहाँ पर मैंने इसको सेट कर लिया है चारों तरफ से। अब जो है इसके सीधे तरफ देख सकते हैं कि स्क्वायर यानी एक जो है बर्फ़ी डिज़ाइन आ चुकी है। अब इसके राउंड नेक पे भी मैं पाइपिंग सेट करूँगी। सेम उसी तरीके से मैंने तिरछा पट्टी कट की है और सीधे की तरफ मैं हाफ इंच का सिलाई लगाकर इसको सेट कर रही हूँ। आप लोग चाहे तो इस तरह के छोटे छोटे प्लीट्स भी दे सकते हैं इसमें, अगर आपका जो बर्फ़ी हो वो ज़्यादा चौड़ा हो जाए तो।
और देखिए सेम वैसे ही हमें एक्स्ट्रा पट्टा, पट्टी जो है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है और एकदम पतला से पतला पाइपिंग रखना है। पाइपिंग की चौड़ाई जो है आपको तीनों कपड़ों में इक्वल ही रखनी है, यानी तीनों जो पार्ट हम लोग रेडी कर रहे हैं तीनों में इक्वल पाइपिंग की जो है चौड़ाई होनी चाहिए। इससे जो है पाइपिंग की फिनिशिंग अच्छी आएगी और आपके blouse की भी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। तो इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें। और अगर आप पहली बार पाइपिंग बना रहे हैं तो आप लोग जो है मेरी पिछली वीडियोस को जाकर देखें या फिर आप लोग डोरी भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर सेट कर लिया है। सेम दूसरे तरफ से भी मैं एक और सिलाई लगा लूँगी। देखिए यहाँ पर नीचे का डिज़ाइन हमारा पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। अब हम लोगों ने जो दूसरा दो पार्ट रेडी किया था उसको यहाँ पर हमें सेट करना है कुछ इस तरह से। देखिए तब हमारा डिज़ाइन जो है पूरी तरह से रेडी हो जाएगा। देखिए एकदम हमारे इसके एंड से लेकर जहाँ तक ये हो रहा है हमें इसको साइड साइड में एक छोटा छोटा जो है स्टिच लगाते जाना है, एकदम साइड साइड किनारे किनारे लगाते जानी है ताकि हमारा कपड़ा पूरी तरह से जो है ये सेट हो जाए। और यहाँ पर एंड में हमें पक्की सिलाई लगानी है, दो से तीन बार सिलाई लगा देनी है वहाँ पर। तो देखिए ये जॉइंट हो चुका है। दूसरे वाले को भी हम लोग इसी तरह से जॉइंट कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अब जो दोनों तरफ हमारा रेडी हो चुका है, अब मैं नीचे की तरफ कमर पट्टी ऐड करूँगी। इसके लिए मैंने लाइनिंग ले लिया है और इसको हाफ इंच का सिलाई लगाते जाऊँगी। अब जो है इसको मैं चार फोल्ड करूँगी। देखिए ये हमारा डबल फोल्ड है और ये हमारा चार फोल्ड। तो बीच में मैं पॉइंट कर ले रही हूँ। यहाँ पर हम लोग प्लीट्स बनाएंगे जो कि मैं हर blouse में बताती हूँ बनाने के लिए। इससे जो है फिटिंग्स बहुत अच्छी आती है। देखिए मैं दो प्लीट्स बना लूँगी दोनों तरफ जहाँ मैंने पॉइंट कर लिया था, और फिर एक अस्तर के ऊपर चाप सिलाई लगा दूँगी ताकि हमारा जो अस्तर का कपड़ा है वो सेट हो जाए। और बाद में मैं इसको हेम के लिए भी फोल्ड करके हेम कर लूँगी। तो देखिए हमारा blouse का जो है बैक पार्ट कंप्लीट हो चुका है और ये कितना सुंदर लग रहा है। यहाँ पर हम लोग दो शो बटन ऐड कर देंगे जिससे जो है इसका लुक पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। फ्रेंड्स वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रोज़ इसी तरह के कुछ नए दे-, वीडियो देखने के लिए रोज़ साढ़े पाँच बजे मेरे चैनल पे आ जाइएगा। तब तक।